जय श्री कृष्णा। आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे नवरात्रि में जलाने वाले अखंड दीपक के बारे में, उसे किस तरह जलाया जाता है और उसकी जलाने के क्या नियम है और किस तरह उसकी देखभाल करनी चाहिए। हर पूजा में दीपक का विशेष महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि पूजा में यह भक्त की भक्ति और श्रद्धा का प्रतीक होता है, इसलिए दीपक के बिना कोई भी पूजा पूरी नहीं होती। दीपक घर के नकारात्मक ऊर्जा को खत्म करता है, बुरी शक्तियों को दूर भगाता है और जो जीवाणु घर के आसपास जो रहते हैं उस दीपक के एरिया में उसको भी खत्म करता है। नवरात्रि क्योंकि नौ दिनों की होती है, इसलिए इसमें akhand jyoti जलाई जाती है, अर्थात यह पूरे नौ दिन नौ तक दिन रात जलने वाला दीपक होता है, इसीलिए इसे अखंड दीपक कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि अगर संकल्प लेकर कलश स्थापना करते हुए akhand jyoti जलाई गई है तो समाप्ति तक इसे बुझना नहीं चाहिए। यह पूजा में विघ्न का प्रतीक माना जाता है और आने वाले समय में संकटों का संकेत देता है। इसलिए जब भी नवरात्रि का संकल्प लेकर अखंड दीपक जलाएं तो इसके कुछ नियमों का पालन अवश्य करें। अक्सर लोगों को लगता है कि akhand jyoti सिर्फ पीतल के दीप पात्र में ही जलाई जा सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है। पीतल को शुद्ध माना जाता है, इसलिए पूजा में इससे बने पात्रों का प्रयोग किया जाता है। इसलिए अगर आप पीतल का दीपक नहीं जला सकते हैं तो आपको मिट्टी का दीप पात्र भी उतना ही फलदायी होता है। साथ ही साथ तांबे का दीपक भी आप ले सकते हैं। मिट्टी भी शुद्ध मानी जाती है, इसलिए पूजा सामग्री रखने या दीपक के रूप में मिट्टी के पात्रों का प्रयोग किया जा सकता है। मिट्टी का यदि आप दीपक जला रहे हैं तो बस इतना ध्यान रखें कि जलाने से चौबीस घंटे पहले इसे साफ जल से भरे किसी बर्तन में पानी भरकर उसे अच्छी तरह से डुबो दें। दरअसल भट्टी से निकले हुए मिट्टी के बर्तन जो भी हम उसमें पानी अगर उसको नहीं भरेंगे पानी में तो वो तेल को पूरा सोख लेंगे, वो सोखते की तरह काम करते हैं। इसलिए हमें उसमें पहले पानी भरना होता है, पानी में उसे चौबीस घंटे तक डुबोना होता है। अब उसे अच्छे तरह से पानी में भिगोने के बाद इसे इस्तेमाल करेंगे तो जितना तेल जलने में इस्तेमाल होगा उतना ही यह पात्र सोख लेगा। इसलिए चौबीस घंटे भिगोने के बाद उसे निकालें और किसी साफ कपड़े से पोंछकर उसे सुखा लें। अब आती है दीपक जलाने की विधि। akhand jyoti का यह दिया कभी भी जमीन पर नहीं रखा जाता, इसलिए चाहे आप चौकी या पटरे पर इसे जला रहे हो या देवी के सामने जमीन पर रख रहे हो, दियो को रखने के लिए अष्टदल अवश्य बनाएं। यह अष्टदल आप गुलाल या रंगे हुए चावलों से बना सकते हैं, पीले या लाल चावलों से आप अष्टदल बना सकते हैं।
akhand jyoti से जलाने वाला दिया कभी भी नहीं बुझना चाहिए, इसलिए इसकी बाती विशेष होती है। यह रक्षा सूत्र से भी बनाई जा सकती है और कपास से भी बनाई जा सकती है। सवा हाथ का रक्षा सूत्र या कपास की बाती लेकर उसे सावधानी पूर्वक बाती के तरह दिए के बीचों बीच रखें। किसी भी पूजा में दीपक के घी का प्रयोग किया जाना अच्छा माना जाता है, लेकिन अगर घी ना जला सकें तो तिल या सरसों का तेल भी जलाया जा सकता है। बस इतना ध्यान रखें कि इनमें अन्य तेलों की मिलावट ना हो, ये पूरी तरह शुद्ध हो। आप घी या तेल का दीपक जला रहे हैं तो इसी से देवी के सामने दीपक रखे जाने का स्थान तय होता है। ऐसी मान्यता है अगर घी का दीपक जलाया जाए तो यह देवी की दाईं ओर रखा जाना चाहिए, लेकिन अगर दीपक तेल का हो तो इसे बाईं ओर रखा जाना चाहिए। दीपक जलाने से पूर्व की सभी तैयारियां पूरी होने के पश्चात अब इसे जलाने की बारी आती है। इसके लिए भी एक खास नियम का पालन किया जाना आवश्यक है। सबसे पहले हाथ जोड़कर श्री गणेश, माता दुर्गा और शिव जी का ध्यान करें। अगर किसी विशेष मनोकामना के साथ यह akhand jyoti जला रहे हो तो उसे भी मन में सोच लें और माता से प्रार्थना करें कि पूजा की समाप्ति के साथ ही वह पूर्ण हो जाए। अब माँ दुर्गा का मंत्र ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सदा नमस्तुते उच्चारण करते हुए प्रज्वलित करें। इसके बाद अष्टदल पर कुछ लाल फूल भी रखें। दीपक का भी आप पूजन करें। हल्दी, रोली, कुमकुम, चावल चढ़ाएं। अष्टदल कमल पर भी आप फूल चढ़ाएं। इस प्रकार पूजन करके दीप प्रज्वलित करें। आपको नौ दिन तक इस अखंड दीपक का पूरा ध्यान रखना है कि दीपक बुझे ना, तेल उसमें बराबर आप देखते रहें, उसकी बत्ती देखते रहें। बत्ती खींचने का एक ऐसी चिमटी जैसी आती है, आप उसे मार्केट से ले आइए। पूरा ध्यान रखिए। यदि आपने घर में akhand jyoti जलाई है, आपको नौ दिन तक वहीं माता के सामने दीपक जलाकर आप उसका माता के पाठ करिए, भक्तिपूर्वक अखंड दीपक जलाइए। जो कामना कर रहे हैं माता उसे अवश्य पूरी करेंगी। एक बात और आपको मैं बताती हूँ, ये तो हम घर पर अखंड दीपक जलाते हैं, लेकिन मंदिरों में भी जो यदि आपने कभी छत्तीसगढ़ के मंदिरों के दर्शन किए होंगे तो वहाँ पर कामना पूर्ति के लिए लोग अपने नाम की ज्योत जलवाते हैं। यह तेल और घी हो सकती है, जैसी जिसकी श्रद्धा है, कोई तेल से तो कोई घी से मंदिर में ज्योत जलवाते हैं। हर मंदिरों में सैकड़ों की संख्या में ज्योतियाँ जलती हैं। मंदिर में ज्योति कक्ष अलग से बना होता है। कुछ ज्योति माता के मंदिर में उनके पास जलाई जाती है, बाकी ज्योति कक्ष में ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ऐसे ही ज्योति कक्ष होते हैं। बहुत अद्भुत दृश्य होता है, पूरा मन श्रद्धा से भर उठता है। हम माता के मंदिर में जाते हैं तो ज्योतियाँ ही ज्योतियाँ दिखती है। माँ बमलेश्वरी डोंगरगढ़ वाली हो, चाहे दंतेश्वरी माता हो, चाहे आप रतनपुर वाली माता हो, महामाया, कोई से भी मंदिर में जाएं छत्तीसगढ़ के, हर मंदिर में आपको ज्योतियाँ इस तरीके से नज़ारे दिखने को मिलेंगे। तो ये बात मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि मेरा मायका भी छत्तीसगढ़ का है। तो बचपन से हमने हमारे यहाँ घर पर ज्योत नहीं जलाई जाती थी, मंदिरों में भी हमारे यहाँ से ज्योत जलाई जाती थी हमारे नाम से। जो भी हमारे दादाजी वगैरह, वो मतलब आज हमारे परिवार का नियम है, हमारे यहाँ की ज्योत मंदिर में जलती है। माता के विशेष बड़े मंदिरों में तो जो ज्योति जलाई जाती है, आप उसका रजिस्ट्रेशन कराते हैं। कभी-कभी तो साल साल डेढ़ डेढ़ नंबर आता है, क्योंकि ये हर नवरात्रि में जलाई जाती है। तो आप आज नंबर लगा रहे हैं तो हो सकता है आपकी अगली या उससे अगली नवरात्रि में आपका नंबर आए। जिस नंबर पे आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं वह नंबर आपकी ज्योति कलश पे जो ज्योति स्थापित होती है उस पे लिखा जाता है। आपको स्क्रीन में देख सकते हैं, इस तरह से नंबर डले होते हैं। नवरात्रि और जो akhand jyoti की बात आई तो मुझे लगा ये बात आपके साथ शेयर करनी चाहिए, इसलिए ये बात मैंने आपसे शेयर करी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। चैनल पर यदि आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।